नमस्कार दोस्तों, आशा रखता हूं कि आप और आपके परिवार वाले अपने घर पर स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। Myself Bhavin sir from Sahas Institute of Commerce, your own personalised hi tech digital classes. दोस्तों, आज के लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हमारे एक बहुत ही important chapter and that is underwriting of shares. फिर से क्या है नाम चैप्टर का? Underwriting of Shares. तो आप सब लोग अपने पास हमारे पैम्पलेट ले लीजिए, साथ में पेन पेंसिल हाईलाइटर रखिए और नोटबुक भी रखना, क्योंकि इसके सारे कॉन्सेप्ट समझने के बाद इसके एग्जाम्पल भी मैं आपके साथ सॉल्व करने वाला हूं। सबसे पहले हम लोग हमारे स्टडी कंटेंट को डिस्कस करें, इससे पहले मैं आपको सिंपल वर्ड्स में बता देता हूं कि अंडरराइटिंग होता क्या है। तो अंडरराइटिंग का मतलब होता है एक तरह की गारंटी, बाएंधरी, खातरी। अब इसका यूज कैसे होता है? तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि जब कंपनी अपना शेयर बाहर निकालती है, मतलब पब्लिक ऑफरिंग लाती है, तो कंपनी को मिनिमम 90% सब्सक्रिप्शन जनरल पब्लिक के पास से मिलना चाहिए। और अगर वो 90% मिनिमम सब्सक्रिप्शन मिले तो ही कंपनी आगे अपना बिजनेस कर सकती है। मतलब कंपनी को सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन तो मिल जाता है, बट अगर पब्लिक के पास से 90% शेयर के लिए एप्लीकेशन नहीं मिलती है तो certificate of commencement of business नहीं मिल सकता। और उस केस में कंपनी को फिर जितना भी फंड मिला हो, फॉर एग्जांपल 90% मिनिमम चाहिए, वो नहीं मिला, 70% मिला, 80% मिला, 50% मिला, जो भी है वो सब लौटा देना पड़ेगा और कंपनी आगे काम नहीं कर सकती। तो यहां पर कंपनी के लिए, प्रमोटर्स के लिए रिस्क हो जाएगा कि अगर हमारे पास 90% अमाउंट नहीं आई तो हम लोग आगे बिजनेस को कर ही नहीं सकते, और जिसके लिए हम लोग इतनी सारी मेहनत कर रहे हैं। तो कंपनी यानी कि प्रमोटर्स यहां पर क्या करते हैं कि ऐसे लोग या ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जिसकी मार्केट में अच्छी खासी पकड़ है, मतलब जिनके कहने पर पब्लिक जो है वो ये कंपनी के शेयर खरीद सकती है, उन लोगों के साथ हम लोग एक एग्रीमेंट करते हैं, भाई देखो आप लोगों की जिम्मेदारी रहेगी कि आप कम से कम इतने परसेंट शेयर का सब्सक्रिप्शन तो लेके ही आओ, और अगर उतने परसेंट शेयर के सब्सक्रिप्शन नहीं मिलते पब्लिक के पास से, मतलब फॉर एग्जांपल 90% के लिए हमने एग्रीमेंट किया और पब्लिक के पास से 80% सब्सक्रिप्शन ही मिला, तो इस केस में, नॉर्मल केस में कंपनी स्टार्ट नहीं हो सकती। पर यहां पर अगर अंडरराइटिंग एग्रीमेंट किया होगा तो जो गैप के 10% रहेगा वो जो अंडरराइटर्स होते हैं, मतलब वो पर्सन या ऑर्गेनाइजेशन जिसके साथ हमने एग्रीमेंट किया है, वो लोग वो 10% शेयर ले लेंगे, बट हमको 90% शेयर्स करके ही देंगे। मतलब हम लोग मेंटली रिलैक्स हो गए कि चलो कुछ भी करके 90% शेयर तो हमारे निकल ही जाएंगे और हम लोग हमारा बिजनेस, हमारी कंपनी आगे चला ही सकते हैं। तो इस टेंशन से फ्री होके हम यानी कि प्रमोटर्स कंपनी को कैसे चलाना है, कैसे ग्रो करना है, उसके ऊपर फोकस कर सकते हैं। और ये जिनके साथ कंपनी ने एग्रीमेंट किया मिनिमम सब्सक्रिप्शन के लिए, उन्हीं लोगों को कहा जाता है अंडरराइटर्स। और कंपनी ने ये जो एग्रीमेंट किया उसी को कहते हैं अंडरराइटिंग एग्रीमेंट्स। क्लियर हुआ दोस्तों? ये बेसिक लैंग्वेज में समझाया। अब हम इसके जो सेंटेंस टू सेंटेंस चीजें हैं वो डिस्कस करेंगे।
तो देखिए, underwriting is an agreement, agreement to subscribe to the securities of a body corporate यानी कि company when existing shareholder of the corporate और public, public do not subscribe to the security offered to them. मतलब अगर पब्लिक शेयर सब्सक्राइब ना करे तो ये जिनके साथ एग्रीमेंट किया है वो लोग ये शेयर खरीद लेंगे, यानी कि सिक्योरिटी, चाहे वो शेयर हो, डिबेंचर हो या कुछ भी हो। When a company goes in for an initial public offering, इसका फुल फॉर्म याद रखना जो कि ऑलरेडी आप लोगों को पता ही है, बहुत बार आ चुका है। It may face certain uncertainty about whether its offer of the shares or other securities will be subscribed in full or not. मतलब जब भी कंपनी अपना शेयर बाहर निकालती है या कोई भी सिक्योरिटी, तो उसके मन में एक अनसर्टेनिटी होती है कि क्या हमारे शेयर लोग खरीदेंगे या नहीं। तो यहां पर if the public issue does not get fully subscribed, the project for which the fund are raised can not be implemented. मतलब कंपनी स्टार्ट नहीं कर सकते। If the company is not able to collect, जो मैंने बताया परसेंटेज जो कि आपको याद रखना है, 90% of the offer amount, then it needs to compulsorily return the money to those who have subscribed to the share. मतलब कंपनी को अगर 90% शेयर्स के लिए एप्लीकेशन नहीं मिलती है, फॉर एग्जांपल कंपनी ने 100 करोड़ का आईपीओ निकाला है, 100 करोड़ के शेयर्स पब्लिक को इश्यू किए हैं, तो कंपनी को मिनिमम 90% या कंपनी के एओए में ये 90% से ज्यादा का प्रोविजन हो, मतलब कोई कंपनी ने 95 रखा हो तो 95, 90% से कम नहीं रख सकते। 90% से 100% के बीच में जो भी मिनिमम सब्सक्रिप्शन रखा है उससे कम शेयर के लिए एप्लीकेशन आई। मतलब फॉर एग्जांपल कंपनी को 100 करोड़ के शेयर इशू किए और 75 करोड़ के शेयर के लिए ही एप्लीकेशन मिली, 90 करोड़ के लिए नहीं मिली, तो अब क्या होगा? तो कंपनी आगे वर्क नहीं कर सकती और जो 75% यानी कि 75 करोड़ रुपीस मिले हैं वो भी उन लोगों को वापस लौटाने पड़ेंगे। सो, यहां पर इसी चीज को अवॉइड करने के लिए, to avoid the risk of under subscription, companies may seek the help of a specialised group of risk redeemers called underwriters. Company क्या करती है? सीक द हेल्प ऑफ, जो भी लोगों का वो हेल्प लेती है उसको हम लोग कहेंगे underwriters. And the function of underwriter is to arrange subscription of a floated shares. तो अब इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट टर्म्स है वो एक एक करके डिस्कस करते हैं, जिसमें सबसे पहली बात कही है कि अंडरराइटिंग, मतलब ये एग्रीमेंट की बात कही है कि अंडरराइटिंग क्या है। तो underwriting is the process which refers to the definite and unambiguous assurance. Unambiguous का मतलब होता है क्लियर, अनएम्बिग्यूअस का मतलब लिख देना क्लियर।
क्योंकि एम्बिग्यूअस का मतलब होता है अनसर्टेन एंड अनएम्बिग्यूअस मतलब clear. By underwriters to take up the fixed number of shares of the company irrespective of shares subscribed for by public. In such cases, underwriters are committed to subscribe to pre-agreed number of shares along with unsubscribed share or debentures, if any. And even if issue of share is oversubscribed, underwriters are liable to take up the decided number of shares. मतलब ऐसा पहले से ही फिक्स किया है कि अंडरराइटर्स जो है वो इतने शेयर्स तो लेंगे ही और बाकी के पब्लिक को वो बेचेंगे। तो वहां पर उन्होंने जितने शेयर सब्सक्राइब करने के लिए भी गारंटी दी होगी, मतलब एग्रीमेंट किया होगा, उतने शेयर्स उनको तो लेने ही पड़ेंगे, चाहे ओवर सब्सक्रिप्शन भी क्यों ना हुआ हो, ठीक है। पर वो डिपेंड करता है कंपनी और अंडरराइटर्स के एग्रीमेंट के ऊपर, जो कि कंपनी और अंडरराइटर के हिसाब से चेंज हो सकता है। Now the next concept is underwriters and brokers. तो देखिए, brokers merely promise, brokers merely promise to attempt to secure the subscription of shares. मतलब वो प्रॉमिस करेंगे भाई हम कोशिश करेंगे हमारी साइड से कि आपके सारे के सारे शेयर बिक जाए, ना बिक जाए तो फिर वो हमारी जिम्मेदारी नहीं, हम लोग हमारे साइड से कोशिश करेंगे। However, they are not responsible for the subscription of the shares of the company. Brokers only procure subscription for the shares from public on company's behalf. The remuneration they get for their service rendered to company is known as brokerage. देखो अंडरराइटर्स में क्या होता है और, अ, ब्रोक, जो ब्रोकर्स होते हैं उसमें क्या होता है वो भी समझ लो। कंपनी ने फॉर एग्जांपल 100 करोड़ के शेयर इश्यू किए हैं और कंपनी को जो, अ, 90% सब्सक्रिप्शन है यानी कि 90 करोड़ के शेयर के लिए ऑफर मिलनी चाहिए। अब यहां पर जो ब्रोकर होते हैं वो क्या करते हैं, हम लोग हमारी साइड से पूरी कोशिश करेंगे कि ये 90 करोड़ के शेयर पब्लिक खरीद लें, ठीक है, वो कोशिश करेंगे और उस काम के बिहाफ में वो अपने जो चार्जेस लेते हैं उसको कहते हैं ब्रोकरेज। पर सपोज ऐसा हुआ कि पब्लिक ने 90 करोड़ शेयर के लिए सब्सक्रिप्शन नहीं भरा, पब्लिक के पास से 80 करोड़ या 85 करोड़ के लिए ही एप्लीकेशन मिली, तो बाकी के 5 या 10 करोड़ की जो गैप रही वो ब्रोकर शेयर नहीं खरीदेंगे। अब वो कंपनी की जिम्मेदारी कि ठीक है आपके शेयर्स नहीं हुए मिनिमम सब्सक्रिप्शन जितने, कंपनी बंद करो। जबकि अंडरराइटर्स क्या करते हैं कि भाई देखो 80 करोड़ के शेयर बिके, कोई बात नहीं, 10 करोड़ के शेयर हम लोग ले लेंगे, बट तुमको 90 करोड़ में यानी कि मिनिमम सब्सक्रिप्शन की अमाउंट इकट्ठा करके देंगे ही, तो आप टेंशन फ्री हो जाओ और आप कंपनी के ग्रोथ पर फोकस करो। तो कंपनी के लिए अंडरराइटिंग एग्रीमेंट करना ये ज्यादा एडवाइजेबल होता है, नो डाउट। उसके चार्जेस भी वो ज्यादा लेते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं अंडरराइटिंग कमीशन। ब्रोकर की ब्रोकरेज, अंडरराइटर्स का अंडरराइटिंग कमीशन। अब ये कौन-कौन से टाइप के अंडरराइटिंग एग्रीमेंट्स होते हैं वो भी जरा समझ लेते हैं, क्योंकि ये भी जानना बहुत जरूरी है।
तो पहला है कंप्लीट अंडरराइटिंग और दूसरा होता है पार्शियल अंडरराइटिंग। देखो एक है कंप्लीट और दूसरा है पार्शियल। कंप्लीट में क्या होगा, जितने शेयर इशू किए वो सब के लिए कंपनी एग्रीमेंट करवा लेती है। ऑब्वियस है कि कंपनी की इमेज होती है। अभी फॉर एग्जांपल 100 करोड़ के शेयर या 1000 करोड़ के शेयर जो कंपनी इशू कर रही है तो मार्केट में उसकी भी इमेज होगी, तो 1000 करोड़ में से 150, 200, 300, 500, 400, 500 करोड़ तो लोग ले ही लेंगे। तो कंपनी को हो सकता है कि 1000 करोड़ का पूरे का पूरा सब्सक्रिप्शन करने की जरूरत नहीं है, 500 करोड़ तो हम हमारे दम पर बेच देंगे, बाकी के 500 करोड़ की जिम्मेदारी आप लोग ले लो। तो यहां पर कंपनी क्या करेगी, पार्शियल अंडरराइटिंग करेगी। जबकि कंप्लीट में क्या है, 1000 करोड़ की जिम्मेदारी तुम्हारी, ठीक है। हमारी कंपनी में इमेज हो ना हो, आप, आप काम अपना करो, हम लोग कंपनी के ग्रोथ पर फोकस करते हैं। तो देखो, in case of complete underwriting the whole issue of share is underwritten. Main keyword ये है। फॉर एग्जांपल 1000 करोड़ के शेयर इश्यू किए हैं तो पूरे का पूरा अंडरराइटिंग कर देंगे। It may be underwritten by a single firm or institution agreeing to take the complete risk, or it can also be done by multiple firm or institution. तो यहां पर अब ये 1000 करोड़ की गारंटी देनी है तो कोई एक फर्म बहुत बड़ी हो फॉर एग्जांपल, तो वो पूरी फर्म रिस्क ले सकती है कि भाई 1000 करोड़ के शेयर हम बेच देंगे, नहीं बिके तो हम ले लेंगे। या तो फिर क्या करेंगे, यार 1000 करोड़ का तो बहुत बड़ा एग्रीमेंट हो जाएगा, तो एक काम करते हैं, मैं एक, अ, इस तरह से अंडरराइटिंग का काम करता हूं, मैं और 4 अंडरराइटर्स को पहचानता हूं, वो भी इस तरह का काम करते हैं, पर ये तो 1000 करोड़ का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, तो एक काम करते हैं हम लोग 5 लोग मिलके ये कंपनी को एश्योरेंस देते हैं, तो वो भी हो सकता है। बट होगा क्या, कंपनी को 1000 करोड़ का मतलब जितने का पब्लिक ऑफरिंग है पूरे के पूरे शेयर का अंडरराइटिंग मिल जाएगा। जबकि पार्शियल में क्या होगा, only a part of shares issue of the company is underwritten, जैसे कि आईपीओ 1000 करोड़ एंड अंडरराइटिंग वो भी 1000 करोड़, तो ये क्या हो गया, कंप्लीट अंडरराइटिंग। जबकि पार्शियल अंडरराइटिंग में क्या होगा कि आईपीओ 1000 करोड़ का पर अंडरराइटिंग फॉर एग्जांपल किया है 600 करोड़ का, तो ये क्या हो गया, पार्शियल अंडरराइटिंग। उसके बाद है अंडरराइटिंग कमीशन। तो अंडरराइटिंग कमीशन ये भी एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है, जो अंडरराइटर्स होते हैं उनको जो रेम्यूनरेशन मिलता है और उस अंडरराइटिंग कमीशन का पेमेंट, इसके एग्जांपल्स या कैलकुलेशंस भी आपको आ सकते हैं। तो it is the consideration which is payable to underwriter, consideration payable to underwriters for underwriting and issue, मतलब जो गारंटी दी है उसके बिहाफ में जो कंसीडरेशन, जो रेम्यूनरेशन अंडरराइटर को मिलेगा उसको कहते हैं underwriting commission. Underwriting commission is paid at a specified rate.
On the issue price, देखो स्पेसिफाइड रेट किसके ऊपर है, issue price of the whole of the shares underwritten, whether the underwriters are called upon to take up any shares or not. In totality the risk bore by the underwriter, risk borne, bore नहीं है, risk borne by underwriters bears them the fruit of commission. मतलब वो जो रिस्क लेते हैं कि भाई अंडरराइटिंग करके देंगे ही, उसके बदले में उनको जो रिवॉर्ड मिलता है उसी को अंडरराइटिंग कमीशन कहते हैं। अंडरराइटिंग कमीशन में also be along with a brokerage amount, मतलब ब्रोकरेज भी हो सकता है, मतलब कैसा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है अंडरराइटर और कंपनी के बीच उसके ऊपर डिपेंड करता है। अब इसका पेमेंट कैसे करेंगे ये चीज थोड़ी अच्छे से समझ लेनी है। तो section 40 subsection 6 of the Companies Act 2013 provides that a company may pay a commission to any person in connection with the subscription or procurement of subscription to its security, whether absolute or conditional, subject to the following conditions which are prescribed as under. तो हम लोग जो कंडीशंस है पेमेंट ऑफ अंडरराइटिंग कमीशन उसकी नोट्स हम लोग समझते हैं। पहला तो payment of such commission shall be authorised, ये तो कॉमन ही होता है कि भाई कंपनी है तो उसका इंटरनल मैनेजमेंट ए ओ ए के बेस पर होता है, तो ए ओ ए में परमिशन होनी चाहिए अंडरराइटिंग एग्रीमेंट करने के लिए और अंडरराइटिंग कमीशन पे करने के लिए। The commission may be paid out of the proceed of the issue और the profit of the company और बोथ। मतलब ये जो अंडरराइटिंग कमीशन पे करना होगा, फॉर एग्जांपल 1000 करोड़ का एग्रीमेंट जो हुआ है अंडरराइटिंग का, इसके लिए फॉर एग्जांपल 5 करोड़ की फीस है एग्जांपल के तौर पर, या 4 करोड़ की फीस है, तो वो 4 करोड़ पे कहां से करेगी कंपनी? तो कंपनी ने जो ये इश्यू किया है, पब्लिक इश्यू निकाला है, शेयर्स इश्यू किए, उसके उससे जो 1000 करोड़ आए हैं उसमें से वो 4 करोड़ की अंडरराइटिंग की कमीशन की फीस दे देंगे। ऐसा कर सकते हैं। या कंपनी का जो प्रॉफिट हो, अब सोचो आप कि सर कंपनी का प्रॉफिट कैसे हुआ, कंपनी तो नई नई है, ऐसा नहीं होता है। कई बार ऐसा होता है कि कंपनी काफी टाइम से वर्क करती है, प्राइवेट कंपनी के तौर पर वर्क करती थी और अब पब्लिक कंपनी हुई है और वो शेयर इश्यू कर रही है, तो उसके पास पहले के प्रॉफिट हो सकते हैं, तो वो प्रॉफिट में से पे करे या फ्रेश इश्यू, मतलब जो कंपनी ने सिक्योरिटीज या शेयर्स इश्यू किए उसमें से, या दोनों का कॉम्बिनेशन भी कर सकती है। ये इंपॉर्टेंट है। The rate of commission, this is important, ये याद रखना है, ऑब्जेक्टिव में भी काम लग सकता है। रेट ऑफ, ये भी आपके लिए काम का है, out of the proceed of fresh issue और the profit. Rate of commission paid और agreed to be paid shall not exceed in case of shares 5% of the price at which the shares are issued. मतलब शेयर जितनी प्राइस पर इश्यू किए उसके 5% से ज्यादा आप अंडरराइटिंग कमीशन नहीं रख सकते। और वहीं पर क्या बोला है, which ever is, और या तो फिर कंपनी ने कम रखा है तो चलेगा, पर 5% मैक्सिमम लिमिट, उससे कम रखा है तो it's okay. And in case of debenture, अगर डिबेंचर की बात करें तो shall not exceed 2.5% of the price. मतलब कम शेयर के केस में मैक्स लिमिट है 5%, शेयर 5% ये मैक्सिमम लिमिट है, इससे कम चलेगा। और डिबेंचर 2.5%। क्लियर? अब the prospectus of the company shall disclose, मतलब कंपनी का जो प्रोस्पेक्टस होता है उसके अंदर ये अंडरराइटिंग रिलेटेड क्या-क्या चीजें डिस्क्लोज होनी चाहिए, तो the name of underwriters, rate and amount, पहला तो नाम होना चाहिए किसके साथ अंडरराइटिंग एग्रीमेंट किया है वो, उसके बाद rate and amount of the commission, number of securities which is to be underwritten और सब्सक्राइब बाय द अंडरराइटर्स, तो इतनी चीजें होनी चाहिए। There shall not be paid commission to any underwriter or security which are not offered to the public, मतलब no commission for shares securities which are not offered to public. Obvious है कि जो शेयर हमने पब्लिक को इश्यू ही नहीं करने हैं उसके ऊपर अंडरराइटर को किस चीज की अंडरराइटिंग का कमीशन देंगे, क्योंकि अंडरराइटिंग कमीशन ही इस चीज के लिए होता है कि भाई पब्लिक, पब्लिक को शेयर इश्यू करेगी, पब्लिक ना खरीदे तो तुम गारंटी दे रहे हो और उसके बदले में कमीशन दे रहे हो। अब हम पब्लिक को शेयर ही इश्यू नहीं करेंगे तो बट ऑब्वियस सी बात है कि काहे की गारंटी और काहे की वो गारंटी का commission. A company of the a copy of the contract for the payment of commission is delivered to the registrar at the time of delivery of the prospectus for the registration. और ये लिमिट तो ऑलरेडी आ चुकी है कि शेयर के केस में 5% है एंड 2.5% डिबेंचर के केस में, जो हमने ऑलरेडी डिस्क्लोज कर दिया है, जो कि मैक्सिमम रेट है, उससे कम हो सकता है। अब ये चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट आ रही है दोस्तों, बहुत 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 ही ध्यान से सुन लेना, क्योंकि एग्जाम्पल रिलेटेड यहां पर आपको काम की इंफॉर्मेशन मिलेगी और इसी के ऊपर आगे जो एग्जाम्पल्स करने हैं वो इसके ऊपर ही रहने वाले, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। मार्क्ड एंड अनमार्क्ड एप्लीकेशंस, और वो डिस्कस करें उससे पहले मैं बता दूं दोस्तों कि अगर आप या आपके कोई भी फ्रेंड्स ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक Sahas Institute को offline mode, online live mode या एप्लीकेशन मोड पर ज्वाइन नहीं किया है, जहां पर लोवेस्ट फीस पर बेस्ट क्वालिटी का एजुकेशन सभी सब्जेक्ट के लिए मिलता है, तो आज ही Sahas के साथ जुड़े, अपना नॉलेज और रिजल्ट दोनों ही बढ़ाए विथ कन्वीनियंट एजुकेशन। देखिए, marked application, when shares issue of a company is underwriter by two और मोर पर्सन, मतलब अंडरराइटर दो या उससे ज्यादा है, the application for the shares sent through underwriter should bear a stamp of the respective underwriter. If it is not done, it would be very difficult for the company to determine the number of shares application या number of the application from each underwriter, and in turn it will become an issue in determining the liability of each underwriter. मतलब कहने की क्या कोशिश हो रही है कि फॉर एग्जांपल Sahas इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने 1000 करोड़ का आईपीओ निकाला है। अब 1000 करोड़ का आईपीओ ये बहुत बड़ी अमाउंट है, तो कोई एक पर्सन, कोई एक अंडरराइटर ये 1000 करोड़ के सब्सक्रिप्शन के लिए गारंटी नहीं ले सकता। तो हमने क्या किया है, दो अंडरराइटर को अपॉइंट किया है, करण एंड अर्जुन। अब यहां पर करण को 500 करोड़ के शेयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी, यानी कि अंडरराइटिंग एग्रीमेंट किया, और अर्जुन के साथ 500 करोड़ की शेयर की एप्लीकेशन के लिए एग्रीमेंट किया। अब कंपनी को एप्लीकेशंस आ रही है लोगों के पास से, तो कंपनी को कैसे पता चलेगा कि ये एप्लीकेशन करण के थ्रू आई है या अर्जुन के थ्रू? समझ में आ रहा है? कुछ भी नहीं है, सभी एप्लीकेशन सेम है, तो कंपनी के पास एप्लीकेशन तो आ गई, पर यह कैसे पता चलेगा कि कौन से अंडरराइटर के थ्रू कितनी हमको एप्लीकेशंस मिली है? तो यहां पर क्या किया जाता है, स्टैंप यानी कि मार्क किया जाता है कि भाई ये करण वाली एप्लीकेशन, ये अर्जुन वाली एप्लीकेशन। देखिए, हेंस मार्क्ड एप्लीकेशंस, इंपॉर्टेंट चीज, marked applications are the ones bearing a stamp of respective underwriters, while the applications received directly by the company and which do not bear the stamp of the underwriters are known as unmarked application. मतलब यहां पर क्या होगा, करण या अर्जुन दोनों में से जिसके भी थ्रू ये एप्लीकेशन आई होगी उसका मार्क लगा हुआ होगा, मार्क होना चाहिए। तेजा मैं हूं, मार्क यहां है, पता है आमिर खान, सलमान खान, अंदाज अपना अपना मूवी, उसके अंदर ऐसा मार्क इधर है, मार्क जरूरी है। अभी जिसको पता होगा उसी को पता चलेगा, जिसको नहीं पता होगा सर ये क्या बोल रहे हैं, बीच में पागल वागल तो नहीं हो गए। तो यहां पर सिंपल सी बात यह है कि करण या अर्जुन जिसके भी थ्रू ये एप्लीकेशन आई है उसके ऊपर करण का या अर्जुन का मार्क लगा हुआ होगा। और ऐसी कोई एप्लीकेशन है जिसके ऊपर ना करण का मार्क है ना अर्जुन का मार्क है, मतलब उसको हम बोलेंगे अनमार्क्ड एप्लीकेशन, क्योंकि कंपनी की खुद की भी कोई इमेज होती है। तो मतलब समझो कि हजार करोड़ के शेयर्स के लिए एप्लीकेशन निकाली है हमने, 500 करोड़ के एप्लीकेशन के फॉर्म जो है वो करण को दे दिए, 500 करोड़ के शेयर के एप्लीकेशन के फॉर्म अर्जुन को दे दिए, और हमारे पास हम, हम खुद कंपनी है तो हमारे पास भी तो होंगे, हमने भी हमारे फॉर्म मार्केट में उतारे 200, 300, 500 करोड़ के। अब जो करण के थ्रू आया है उसकी एप्लीकेशन के ऊपर करण का स्टैंप लगा होगा, जो अर्जुन के थ्रू आया है उसके ऊपर अर्जुन का स्टैंप लगा होगा, और जो ना करण के थ्रू आया है ना अर्जुन के थ्रू आया है, डायरेक्टली आया है, उसके ऊपर मतलब जो हमने फॉर्म दिया था उससे आया है, उसके ऊपर कोई मार्किंग नहीं होगा, तो उसको हम बोलेंगे अनमार्क्ड एप्लीकेशन। तो मार्क एंड अनमार्क समझ में आ रहा है? जो अंडरराइटर का स्टैंप लगा होगा उसको बोलेंगे मार्क्ड एप्लीकेशन, और बिना अंडरराइटर के मार्किंग के स्टैंप के जो एप्लीकेशन होती है उसको हम बोलेंगे unmarked application. It if the entire if the entire share issue is underwritten by single underwriter, then marking of application becomes immaterial. तो यहां पर ये मार्क या अनमार्क का केस तभी आता है जब दो या उससे ज्यादा लोग एप्लीकेशन देते हैं। अब अगर एक ही है तो, तो मार्क या अनमार्क कुछ फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसी की बनती है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना कि मार्क या अनमार्क एप्लीकेशन का इश्यू तभी होता है जब दो या उससे ज्यादा अंडरराइटर्स हो। अगर एक ही पर्सन के साथ अंडरराइटिंग एग्रीमेंट किया है तो मार्क अनमार्क का कोई सेंस नहीं बनता है। ठीक है, when the shares issued is underwritten by more than one underwriter, the risk is distributed among the all underwriters in a pre-agreed ratio, यानी कि gross liability ratio.
इसका मतलब क्या होता है, फॉर एग्जांपल 1000 करोड़ के शेयर इश्यू किए, उसमें से 300 करोड़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी करण की है और 700 करोड़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी अर्जुन की है, तो फिर अगर जो शेयर नहीं बिके वो भी उनको उनका जो थ्री इज टू सेवन का रेशियो है उसी में ये लायबिलिटी बेयर करनी पड़ेगी। ठीक है, वो एग्जाम्पल के अंदर आपको मैं समझाऊंगा। अब यहां पर दोस्तों हम बात करेंगे पूरी अंडरराइटिंग की। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज है और इसके बाद ही हमको एग्जाम्पल की प्रैक्टिस करनी है। तो जो भी स्टूडेंट्स इस सेशन को हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे थे उन लोगों के लिए यहां पर ये सेशन कंप्लीट हो रहा है। जो Sahas के स्टूडेंट्स हैं उन लोगों के लिए ये सेशन कंटिन्यू ही है और इसके अंदर ही हम लोग आगे एग्जाम्पल डिस्कस करने वाले हैं जो कि आप लोगों को कंपलसरी देखने हैं, एग्जाम ओरिएंटेड काफी इंपॉर्टेंट है। और जो स्टूडेंट Sahas के साथ अभी तक नहीं जुड़े हैं उन लोगों के लिए बेस्ट ऑफर है कि आप आज ही Sahas Institute के साथ जुड़े या Sahas Smart Studies application through पढ़े, जहां पर आपको कोई प्लेस का बैरियर नहीं रहेगा। आप कहीं से भी बेहतरीन क्वालिटी का एजुकेशन, सभी सब्जेक्ट के topic wise best pre recorded videos, daily classroom में जो हम पढ़ाते हैं सभी ब्रांचेस के डेली लाइव लेक्चर्स के videos, revision notes, revision videos, past papers के नोट्स, उसका सॉल्यूशंस, उसके डिस्कशन के videos, most important topics for the exam का लिस्ट, और वो सारी की सारी चीजें आप लोगों के पास रहेगी, जिससे कि कोई भी लेवल का स्टूडेंट बहुत ही अच्छे से स्मार्ट तरीके से पढ़ाई करके अपना नॉलेज और रिजल्ट बढ़ा सकता है। तो सभी स्टूडेंट्स इसके साथ आज ही जुड़े और जो Sahas के स्टूडेंट्स हैं उन लोगों के लिए सेशन कंटिन्यू ही है। Firm underwriting. In case of firm underwriting, the underwriter take up an agreed number of shares to the firm underwritten in addition to unsubscribed shares if any. And in such instance, an underwriter is not allowed to set off his firm underwriting against his liability otherwise determined. He will then have to subscribe the for both share underwriting firm and for shares which he has to take under the underwriting contract, ignoring firm's underwriting. तो ये चीज आप लोगों के लिए काम की नहीं है, आप भी इसको बिल्कुल ही इग्नोर कर दीजिए, जैसे यहां पर फर्म का अंडरराइटिंग इग्नोर किया जाता है। चलिए अब हम लोग आ जाते हैं इसके एग्जाम्पल के ऊपर, which is very very important from the exam perspective. तो आप सब लोग पैम्पलेट के साथ साथ अब नोटबुक, पेन, पेंसिल, स्केल और कैलकुलेटर भी लेके रेडी हो जाइए। चलिए दोस्तों, तो यहां पर एग्जाम्पल नंबर 1, जिसमें क्या बोला है, ABC Limited incorporated on 1st January 2022, अब ईयर 22, 24, 26, 28 कोई भी हो, issued a prospectus inviting application for 20,000 equity share of rupees 10 each. ये इंपॉर्टेंट सेंटेंस है हमारे लिए। The whole issue was fully underwritten by Amit, Nakul and Ram. देखो तीन अंडरराइटर्स हुए यहां पर, अमित, नकुल एंड राम। अब इसमें से ये 20,000 शेयर में से किसने कितने शेयर्स के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, तो अमित ने 10,000, नकुल ने 6,000 और राम ने 4,000। और इसका आप टोटल करोगे तो 20,000 शेयर्स टोटल इश्यू के हो जाएंगे। नाउ एप्लीकेशंस, अब इसके बाद क्या बोला है, आगे क्या हुआ, Applications received for 16,000 shares. Total company ने 20,000 शेयर्स निकाले, बट उसमें से 16,000 शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आई और इसमें से कौन से अंडरराइटर की कितनी एप्लीकेशन आई, तो अमित के 8,000 शेयर के लिए एप्लीकेशन आई, हालांकि उसने एश्योरेंस दिया था 10,000 के लिए, ठीक है। देखो नकुल के 2,850 और राम के 4,150, इतना जो है वो उस पर्टिकुलर अंडरराइटर के पास है। मतलब ये क्या हो गया, मार्क्ड एप्लीकेशन, क्योंकि ये पता चल गया कि इतने शेयर इस अंडरराइटर के थ्रू आए हैं, तो इतने नंबर्स अंडरराइटर के मार्क्ड एप्लीकेशन में जाएंगे। You are required to find out liability of individual underwriter. Unmarked application is to be allocated in the gross liability ratio. हर एक एग्जांपल में आपको मेनली यही चीज फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले तो हम लोग क्या करेंगे, जो अनमार्क्ड एप्लीकेशन होती है ना, वो हमेशा ग्रॉस लायबिलिटी रेशियो में ही ली जाती है। तो हम लोग पहले gross liability ratio find out कर देते हैं और अनमार्क्ड लायबिलिटी यानी कि अनमार्क्ड शेयर कितने हैं वो भी फाइंड आउट कर लेते हैं। तो सबसे पहले ग्रॉस लायबिलिटी रेशियो, तो वो ग्रॉस लायबिलिटी रेशियो उन लोगों ने जितने शेयर के लिए अंडरराइटिंग एग्रीमेंट किया है उसी में रहेगा। तो यहां पर हम तीनों जो अंडरराइटर्स है उसके नाम लिखेंगे। देखो आप लोग अपने बुक में working note number 1 gross liability Amit, Nakul, Ram, इस तरह से लिखेंगे। अमित, नकुल, राम। कितने शेयर्स के लिए उन लोगों ने अंडरराइटिंग एग्रीमेंट किया है, ये वाला अमित के 10,000 शेयर अंडरराइटिंग 10,000 शेयर, नकुल के 6,000 और राम के 4,000, 6,000 और 4,000। तो यहां पर क्या बनेगा, आप पीछे के तीन तीन जीरो निकाल दो तो ten six four, ten is to six is to four, और इसको हम लोग फर्दर डिवाइड करें, फर्दर करें तो क्या हो जाएगा, 2 से कॉमन डिवाइड हो सकता है, तो five is to three is to two भी कह सकते हैं। तो five is to three is to two या फिर ten is to six is to four रहने देते हो तो भी चलेगा। ये हो गई ग्रॉस लायबिलिटी। अब हमको क्या कर लेना है कि जो एप्लीकेशन आई है उसका बाइफर्केशन कर देते हैं मार्क्ड एंड अनमार्क्ड एप्लीकेशन में। तो इसमें सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे कि भाई टोटल एप्लीकेशन कितनी रिसीव हुई है, तो देखो 16,000 टोटल एप्लीकेशन रिसीव्ड 16,000। अब 16,000 में से एक कैटेगरी चली जाएगी मार्क्ड एप्लीकेशन की। अब मार्क में तीन जो अंडरराइटर है उसका देखो 16,000 में से मार्क एप्लीकेशन कितनी आई है, अमित के 8,000 ये रहे, देखो 8,000, 2,850 और 4,150। तो यहां पर लिखेंगे अमित के 8,000, नकुल के 2850 और राम के 4150 और इसका हम लोग टोटल करेंगे तो इसका टोटल देखते हैं कैलकुलेटर पर। 8000 आप अपने कैलकुलेटर पर करोगे, 8000 प्लस 2850 प्लस 4150, तो टोटल कितने हुए दोस्तों? 15000 हुए। तो 15000 ये मार्क्ड एप्लीकेशन हो गई। तो अनमार्क्ड एप्लीकेशन अब कितनी बची? टोटल 16000 एप्लीकेशन आई थी, उसमें 15000 मार्क थी, तो अनमार्क्ड एप्लीकेशन हो गई 1000। और 1000 कैसा है वो पता चला ना, टोटल जो 10000 है, 16000 है एप्लीकेशन रिसीव्ड, उसमें से 15000 ये वाले, उसको माइनस करेंगे तो 1000 ये अनमार्क्ड एप्लीकेशन रही। और ये जो अनमार्क्ड 1000 शेयर की एप्लीकेशन रही वो जो अंडरराइटर्स है वो अपने ग्रॉस लायबिलिटी रेशियो यानी कि five two three two two में फिर डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो अब ये दो वर्किंग नोट लिख देने के बाद आपको एक टोटल स्टेटमेंट बनाना होगा, फाइनल स्टेटमेंट ऑफ लायबिलिटी, इसमें पर्टिकुलर और जितने भी अंडरराइटर्स होते हैं उसके नाम, यहां पर अमित, नकुल एंड राम। आप 10 से 15 लाइन का एक टेबल बनाओ, पर्टिकुलर्स अमित, नकुल, राम, ऐसा टेबल बना दो। जल्दी वीडियो को पॉज करो और टेबल बनाओ। अब ये टेबल के अंदर सबसे पहला लिखा जाता है ग्रॉस लायबिलिटी, ध्यान रखना ग्रॉस लायबिलिटी, फिर उसमें से मार्क्ड एप्लीकेशन को माइनस किया जाता है, फिर अनमार्क्ड एप्लीकेशन उनके ग्रॉस लायबिलिटी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करके माइनस किया जाता है। ठीक है, तो पहला ये है कि ग्रॉस लायबिलिटी, तो ग्रॉस लायबिलिटी कितनी दी है, ये रही थी अमित की 10,000, 6,000 और 4,000, जो हमें पता ही है। तो यहां पर लिख देंगे 10,000 ग्रॉस लायबिलिटी 10,000, फिर नकुल के 6,000 और राम के 4,000। और मार्क्ड एप्लीकेशन इसमें से कितनी रही है, तो यहां पर हमने देखा ये हमारी मार्क्ड एप्लीकेशन थी जो कि हमको यहां पर एग्जांपल में भी दिया हुआ था, 8,000, 2,850 और 4,150। तो यहां पर हम माइनस करेंगे 8,000 अमित के मार्क एप्लीकेशन के, नकुल के 2,850 और राम के 4,150, ये माइनस करेंगे। तो अब कितने अंडरराइटर को, मतलब कौन से अंडरराइटर को कितना बैलेंस बाकी बचता है, तो कैलकुलेटर पर देखो, पहले अमित का 10,000 लायबिलिटी थी, उसमें से 8,000 तो उसके मार्किंग वाली ही एप्लीकेशन आ गई, तो 2,000 अभी भी बाकी है उसके। नकुल के 6,000 का एश्योरेंस लिया था, उसमें से 2,850 ही उसके नाम क्या है, तो 3,150 उसके अभी भी बाकी बचे लेने के, यानी कि लायबिलिटी रहेगी। जबकि राम नाम से ही आगे निकले, 4,000 उसकी लायबिलिटी थी, उसमें से ऑलरेडी 4,150 की उनको एप्लीकेशन आ गई, तो इनका तो सरप्लस चला गया, यानी कि यहां पर नेगेटिव हम लिखेंगे 150। ठीक है, अब ये 15,000 मार्क वाले, अब जो अनमार्क एप्लीकेशन होती है उसका सीन ये होता है कि अनमार्क एप्लीकेशन को सारे के सारे अंडरराइटर्स के बीच में उनके ग्रॉस लायबिलिटी रेशियो जो कि हमने यहां पर फाइंड आउट किया, ये five is to three is to two में बैर करेंगे। और अनमार्क्ड एप्लीकेशन कितनी बची है, 1000, इसका भी हमने वर्किंग कर दिया, तो ये 1000 को five is to three is to two में सभी अंडरराइटर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो यहां से हम लेस करेंगे लेस करेंगे अनमार्क्ड एप्लीकेशन 1000 शेयर की in five to three to two, तो 1000 इंटू फाइव बाई टेन, तो ऑब्वियस है कि इसका आएगा 500 रुपीज, इसका आएगा 300 रुपीज नहीं सॉरी शेयर्स, एंड इसके आएंगे 200 शेयर। ये अनमार्क एप्लीकेशन का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। क्लियर हुआ? चलो यहां तक की चीजों को पहले नोटबुक में लिख दीजिए। तो अब कैलकुलेटर पर बैलेंस ढूंढते हैं। अमित का देखो 2000 लायबिलिटी था, उसमें से 500 अनमार्क एप्लीकेशन के उसके थ्रू आए होंगे ऐसा मान लिया जाएगा, तो उसके बैलेंस बचा अभी 1500। फिर नकुल के 3150 बाकी थे, उसमें से अनमार्क के 300 उसके थ्रू आए होंगे, उसकी जो रेशियो उसके हिसाब से, तो यहां पर 2850 अभी भी उसको सब्सक्राइब करवाने बाकी है, जबकि राम में तो ऑलरेडी 150 नेगेटिव था, मतलब सरप्लस में था, और 200 उसके अनमार्क के आए होंगे ऐसा मान लिया जाएगा, मतलब 350 वो तो आगे चल रहा है। तो अब क्या होगा, अब वाला स्टेप इंपॉर्टेंट है। ये जो एक्स्ट्रा आया है ना राम का, वो बाकी के दो अंडरराइटर्स के बीच में, मतलब 350 को अमित और नकुल के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। अब बाकी के जो दो अंडरराइटर बचे यानी कि अमित और नकुल, उसका रेशियो कौन सा है, तो फाइव इज टू थ्री, क्योंकि राम का तो ज्यादा हो गया, तो यहां पर अब दो बचे अमित एंड नकुल, जिनका रेशियो है फाइव इज टू थ्री। तो ये जो 350 है सरप्लस एप्लीकेशन, वो कितनी है, राम की 350, वो अमित और नकुल के बीच में पांच हजार पांच इज टू थ्री, मतलब फाइव इज टू थ्री में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो चलिए 350 कैलकुलेटर पर इंटू फाइव डिवाइडेड बाय एट, तो 218.75 मतलब 219, 219 सर इसके हो गए ऐसा माना जाएगा। और यहां पर 350 इंटू फाइव टू थ्री है तो थ्री बाय एट, तो 131 ये इसके माने जाएंगे। और इसके यहां पर 350 नील हो गए क्योंकि इसी को तो हमने डिस्ट्रीब्यूट किया। तो अब फाइनल नेट लायबिलिटी क्या हुई, तो ये 1500 में से 2219 और गए राम अमित के 1500 माइनस 219, तो अमित को 1281 शेयर टेक ओवर करने पड़ेंगे। भाई तुमको लेना पड़ेगा क्योंकि तुमने अंडरराइटिंग किया था और इतने शेयर्स नहीं बिके, तो 1281 शेयर वो अमित को लेने पड़ेंगे। वहीं पर नकुल की बात करें तो 2850 माइनस 131, तो इतनी फाइनल नेट लायबिलिटी 2719 वो अमित की रहेगी और राम का तो नील हो गया क्योंकि वो तो ऑलरेडी आगे ही चल रहा था। तो ये फाइनल नेट लायबिलिटी ये अमित और नकुल की इतनी रहेगी। Amit and Nakul has to take over this share.
आपको ऐसा लिखने की जरूरत नहीं है, take over this shares. Clear? तो यहां पर हमारा ये एग्जाम्पल कंप्लीट हुआ। जरा समझ के आप ये टेबल को अपनी नोटबुक में अच्छे से कंप्लीट कर दीजिए, समझ के लिखना है। क्लियर? चलिए दोस्तों, ये एग्जाम्पल अगर आपने कंप्लीट कर दिया हो तो ऐसा ही एक और एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। Jupiter Limited came up with a public issue of 30 lakh equity share of 10 each at 15 rupees. तो देखो ये 15 रुपए जो है ना वो इश्यू प्राइस हो गई, ये ध्यान रखना, क्योंकि अगर अंडरराइटिंग कमीशन जो होता है वो पे किया जाता है इश्यू प्राइस के ऊपर, ना कि फेस वैल्यू के ऊपर। Now X Y and Z took underwriting of the issue in three is to two is to one ratio, तो ये ग्रॉस लायबिलिटी रेशियो हो गया, ठीक है, ये डायरेक्टली दे दिया। Applications were received for 27 lakh share, मतलब टोटल 30 लाख में से 20 लाख शेयर, 27 लाख शेयर के लिए एप्लीकेशन आ गई है, और उसमें से कौन से अंडरराइटर की कितनी एप्लीकेशन आई है, 8 लाख, 7 लाख, 6 लाख, टोटल करोगे तो 27 लाख हो जाएगा, सॉरी 27 नहीं होगा, वो मार्क होगा, और बाकी जो बचेगा वो अनमार्क होगा, जो कि हम वर्किंग करके फाइंड आउट करेंगे। तो यहां पर कैलकुलेटर पर हम फाइंड आउट करते हैं 8 लाख प्लस 7 लाख प्लस 6 लाख, तो ये 21 लाख ये मार्क्ड एप्लीकेशन हो गई। ऑब्वियस ये भी आपको समझ में आ गया कि ये मार्क है, तो अनमार्क कितना होगा, हालांकि हम नीचे अलग से वर्किंग करेंगे ही, तो 27 लाख माइनस 21 लाख, तो 26, सॉरी 6 लाख ये अनमार्क्ड एप्लीकेशन रहेगी, जो कि ग्रॉस लायबिलिटी रेशियो में 876 में डिस्ट्रीब्यूट, सॉरी three two two is to one में डिस्ट्रीब्यूट होगा, ठीक है। Now commission payable to underwriters at 5% on the face value of shares. देखो अब यहां पर स्पेसिफाइड कर दिया है, कुछ ना बोला होता तो इश्यू प्राइस होती, बट यहां पर स्पेसिफिकली क्या बोल दिया है कि underwriter 5% commission face value of share पर पे किया जाएगा and unmarked liability application is to be allocated in the gross liability ratio. तो सबसे पहले हम लोग gross liability ratio find out कर लेते हैं एक्स वाई जेड का, जो कि डायरेक्टली इस एग्जांपल में दिया हुआ ही है। एक्स वाई जेड, देखो ग्रॉस लायबिलिटी three two two is to one, तो यहां पर हम लिख देंगे three two two is to one directly given. फिर एप्लीकेशन का बाइफर्केशन, तो 30 लाख टोटल एप्लीकेशन है, बट एप्लीकेशन रिसीव्ड कितने के लिए हुई है, एप्लीकेशन रिसीव्ड, तो एप्लीकेशन रिसीव्ड है 27 लाख जो हमने ऑलरेडी कर दिया है, इसमें से मार्क्ड एप्लीकेशन है 21 लाख जो कि एक्स वाई और जेड का हमको डायरेक्टली दिया हुआ ही है, जो हमने देख लिया 8 लाख, 7 लाख, 6 लाख।
and unmarked application कितना बचा, जो हमने यहां पर वर्किंग में देख लिया था 6 लाख, और इसको क्या किया जाएगा, जो ग्रॉस लायबिलिटी रेशियो है उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा, जो कि क्या है three is to two is to one, तो three is to two is to one में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। क्लियर? तो चलो जल्दी से टेबल ड्रॉ कर दो, जो कि आपको पता ही है पर्टिकुलर और जितने भी अंडरराइटर्स होते हैं उसके नाम, और ग्रॉस लायबिलिटी कितनी है, तो यहां पर डायरेक्टली नंबर ऑफ शेयर्स नहीं दिए, बट हमको रेशियो दिया है three is to two is to one, और यहां पर उन्होंने अंडरराइटिंग कितने के लिए किया है, यहां पर देखिए Z took underwriting of the issue, मतलब फुल इश्यू, तो 30 लाख शेयर है उसको three is to two is to one में यहां पर ग्रॉस लायबिलिटी रहेगी, यहां पर हम लिख देंगे 30 lakh share into three is to two is to one ratio. तो चलिए सबसे पहले हम लोग ये लिखते हैं वर्किंग में 30 lakh into three by three two one, three plus two plus one six, तो 15 लाख एक्स की लायबिलिटी रहेगी। उसी तरह से वाई की 30 लाख इंटू टू बाई सिक्स, तो 10 लाख, एंड ऑब्वियसली जेड के इस तरह से आएंगे 5 लाख। इसमें से मार्क्ड एप्लीकेशन कितनी कितनी आई है, जो कि हमको यहां पर डायरेक्टली दिया हुआ है 8 7 6, तो यहां से माइनस करेंगे 8 लाख, 7 लाख एंड 6 लाख। तो यहां पर अब बैलेंस कितना बचेगा, तो कैलकुलेटर पर 15 लाख माइनस 8 लाख, तो 7 लाख का बैलेंस अभी भी एक्स का रहेगा, उस तरह से वाई का रहेगा 3 लाख और जेड का नेगेटिव, देखो 5 लाख माइनस 6 लाख करोगे तो इसका तो सरप्लस में चला गया। अब अनमार्क्ड एप्लीकेशन जो है, जो कि हमने ऑलरेडी फाइंड आउट कर दी है 6 लाख, और ये three two two is to one में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो 6 lakh in three is to two is to one ratio. तो चलिए 6 लाख इंटू थ्री बाई सिक्स, तो ऑब्वियस है कि 3 लाख होंगे। कैलकुलेटर पर एक का करके दिखा देता हूं, 6 लाख इंटू थ्री बाई सिक्स, तो 6 लाख, यहां पर 3 लाख, ये 2 लाख और ये 1 लाख। तो फाइनल बैलेंस कितना बचेगा, 7 लाख माइनस 3 लाख निकालेंगे तो इसका अभी भी 4 लाख बचा, इसका थ्री माइनस टू करेंगे तो इसको 1 लाख शेयर लेने के बचे, और इसके तो नेगेटिव 1 माइनस 1 2 लाख शेयर सरप्लस में हो गए। अब क्या होता है कि ये जो सरप्लस वाला होता है पार्ट, वो बाकी के पार्टनर्स के बीच में उन दोनों की जो ग्रॉस लायबिलिटी है थ्री टू टू में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो यहां पर surplus of Z distributed between X and Y, कौन से रेशियो में, उनका जो रेशियो है थ्री इज टू टू, तो two lakh into three by five, तो कैलकुलेटर के ऊपर two lakh into three by five, तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, और इसका आएगा two lakh into two by five, तो एटी थाउजेंड। और वही चीज यहां पर पॉजिटिव टू लाख हो जाएगी तो इसका नील हो जाएगा, और इसको अभी कितनी लायबिलिटी लेनी पड़ेगी, gross final liability four lakh minus one lakh twenty thousand, calculator पर देख लो, four lakh minus one lakh twenty thousand, तो इसको लेने पड़ेंगे टू लाख एटी थाउजेंड शेयर, इसको लेने पड़ेंगे बीस हजार शेयर, और जेड का हो गया नील। ये इन लोगों की फाइनल लायबिलिटी रहेगी, ठीक है। Take over, net final liability, जो कि वो लोग क्या करेंगे, टेक ओवर, टेक ओवर करेंगे तो भी उनको ही ये शेयर लेके उसके पैसे देने पड़ेंगे। अब उनका रेम्यूनरेशन जो होगा उसकी मैं हिंट दे देता हूं, जो कि आपको वर्किंग करना है क्योंकि बहुत सिंपल है। अंडरराइटिंग कमीशन जो कि कितना है, eight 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 eight, main चीज देखो यहां पर five percent of face value of shares, तो five percent of face value, face value है दस रुपए। तो अब यहां पर एक्स वाई जेड तीनों का देख लो, एक्स वाई जेड, एक्स का यहां पर कितना है टोटल पंद्रह लाख, उसको लेने ही पड़ेंगे, ये उसकी लायबिलिटी है, दस लाख और पांच लाख, तो पंद्रह लाख शेयर इंटू रुपीज टेन, जो टोटल वैल्यू आएगी उसके फाइव परसेंट, ठीक है, सबके लिए यही होगा। यहां पर इसकी लायबिलिटी है दस लाख शेयर की, तो दस लाख शेयर इंटू टेन रुपीज और इसके five lakh share into ten rupees जो आएगा वो यहां पर लिखेंगे और इसके फाइव परसेंट ये उनका अंडरराइटिंग कमीशन हो जाएगा, जो कि कंपनी इन अंडरराइटर्स को पे करेगी। समझ में आया दोस्तों? चलो, तो यहां पर हमारा मेन एग्जाम्पल कंप्लीट हो गया है, बट फिर भी एक एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए शायद ऑब्जेक्टिव के एंगल से काम लगे एक और एग्जाम्पल जो कि आगे बड़े एग्जाम्पल किए, तो ये तो बहुत सिंपल है। Company issued ten thousand share of which seventy five percent was underwritten by underwriter. देखो कितना अंडरराइटन किया है सेवेंटी फाइव परसेंट, तो उतनी ग्रॉस लायबिलिटी हो जाएगी। तो Applications for 6000 shares were received, out of which 4800 shares were marked by the underwriter. Determine the net liability of the underwriter. अब देखो यहां पर एक से ज्यादा अंडरराइटर से ऐसा कुछ नहीं कहा है, X Y Z A B C बाबू भैया राजू श्याम, तो जितनी भी लायबिलिटी रहेगी वो भाई एक ही अंडरराइटर की रहेगी। तो यहां पर सिर्फ ग्रॉस लायबिलिटी कितनी है, तो 75% अंडरराइटिंग हुआ है, तो 7500 ये उसकी टोटल ग्रॉस लायबिलिटी है। ये कैसे आया, 10,000 इंटू 75%। इसमें से मार्क्ड एप्लीकेशन कितनी आई, 4800। टोटल एप्लीकेशन रिसीव्ड हुई है 6000, जिसमें से मार्क्ड एप्लीकेशन है 4800, ये मार्क्ड एप्लीकेशन। तो उसके अलावा की जो बची 6000 में से 4800 माइनस करें तो ये क्या हो जाएगा, अनमार्क्ड एप्लीकेशन। तो यहां पर कैलकुलेटर के ऊपर 6000 माइनस 4800, तो 1200 बचा, वो क्या हो गया, अनमार्क्ड एप्लीकेशन। अनमार्क्ड कैसे मिला, 6000 माइनस 4800 मार्किंग वाला निकाल दिया। तो अब फाइनल, तो अब फाइनल नेट लायबिलिटी क्या रहेगी, तो ऑब्वियस है कि जो ग्रॉस लायबिलिटी है 7500, उसमें से जो मार्क वाले हैं उसको माइनस करो, अनमार्क है उसको माइनस करो, तो बचे कितने, 1500। 1500 शेयर की ये नेट लायबिलिटी ये अंडरराइटर को लेने पड़ेंगे। क्लियर हुआ दोस्तों? तो यहां पर हमारे ये अंडरराइटिंग ऑफ शेयर्स वाले चैप्टर की थियोरी और प्रैक्टिकल एग्जांपल्स, ये सब चीजें हमने यहां पर कंप्लीट किया। I hope कि आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होगी। इसी तरह से सभी सब्जेक्ट के बेहतरीन क्वालिटी के एजुकेशन के लिए आप अपने दोस्तों को जरूर से सजेस्ट करें कि Sahas Institute के साथ आज ही जुड़े। गॉड ब्लेस you all. जय हिंद।